नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका study for civil services में। यदि study for civil services के छात्र हैं तो ये वाला टेलीग्राम जरूर ज्वाइन करके रखिए। यूट्यूब चैनल में हमारे साथ है तो भी ये वाला टेलीग्राम ज्वाइन करना बहुत ज्यादा जरूरी है। सारे नोटिफिकेशन, सारे अपडेट, सारे मोस्ट इंपॉर्टेंट पिक्स, सारा रिवीजन सब कुछ यहाँ पे बताया जाता है। टेस्ट को ध्यान से अटेम्प्ट करिए और बताइए कितना स्कोर आपने किया है, कितने सही किए हैं टोटल क्वेश्चन में से। सभी लोग अपना अपना स्कोर जरूर कमेंट करिए। देखिए ये हमारा एससीएस डेली क्विज चैनल है, इसमें डेली क्विज होती है बिल्कुल फ्री में, इसको जरूर ज्वाइन कर लीजिएगा। ये हमारा इंस्टाग्राम का पेज है, इसको जरूर फॉलो कर लीजिएगा। Study for civil dot services करके अगर आप इंस्टाग्राम में सर्च करेंगे तो आपको मिल जाएगा। वीडियो के डिस्क्रिप्शन में इसकी लिंक दी हुई। इसमें आप स्टोरी सेक्शन जरूर देखते रहा करिए, प्लस इसमें हाईलाइट्स आते रहते हैं और प्लस पोस्ट आती रहती है, इनको जरूर फॉलो करते रहिए।
दोस्तों, samiksha adhikari के प्रीलिम्स एग्जामिनेशन के लिए ये फुल लेंथ मॉक टेस्ट आप देखने जा रहे हैं, जिसमें कि हम हिंदी के 60 प्रश्नों पर चर्चा करेंगे। और पहला प्रश्न आप देख पा रहे हैं, इसमें कहा गया है कि पंडित शब्द का पर्यायवाची नहीं है। कौन सा नहीं है वो आपको बताना है। अब यहाँ आप देखें तो नीचे चार विकल्प दिए हैं, सुधी दिया है, धीर दिया है, तुंग दिया है और विलक्षण दिया है। अब इसमें से आपको सिलेक्ट करना है। तो आप ध्यान से देखिए, सुधी, सुधी जो शब्द है इसका मतलब है जिसके पास सुध हो यानी विवेक हो। और पंडित शब्द का मतलब यहाँ कोई जाति सूचक नहीं है कि ब्राह्मण है तो उन्हें पंडित कहेंगे। आमतौर पे हमारे समाज में ऐसा ही बोलते हैं। लेकिन पंडित का असली मतलब होता है जानकार, जो कि ज्ञाता हो, विद्वान हो, उसको कहा जाता है। ठीक है, अब वो ब्राह्मण भी हो सकता है या किसी अन्य वर्ण का भी हो सकता है, उससे फर्क नहीं पड़ता। तो यहाँ पर आप देखें कि सुधी जो शब्द है वो भी पंडित का समानार्थी है। धीर जो शब्द है ये भी पंडित के लिए इस्तेमाल होता है, मतलब धैर्यवान जो है। और साथ में विलक्षण, यानी जो जिसके लक्षण सबसे अलग हों और सबसे उच्च हों, तो इस प्रकार के जो व्यक्ति होते हैं उनको पंडित कहा जाता है। लेकिन तुंग शब्द जो है ये पर्वत की चोटी के लिए इस्तेमाल होता है, ये पंडित के लिए इस्तेमाल नहीं होगा, तो ये अलग है। ठीक, तो तुंग वाला जो है इसमें से हमारा आंसर हो जाएगा, बाकी जो है वो समानार्थी हैं। इसके बाद सेकेंड क्वेश्चन को देखते हैं, पर्वत का पर्यायवाची नहीं है। जो पर्यायवाची ना हो वो आपको तलाशना है। तो यहाँ आप देख रहे हैं कि धराधर दिया है, महीधर दिया है, प्रभंजन दिया हुआ है और साथ में आद्री दिया हुआ है। आद्री या अद्री। अब इसमें अगर आप ध्यानपूर्वक देखें तो बाकी जितने भी हैं वो पर्वत के पर्यायवाची हैं। जैसे धराधर, धरा का मतलब क्या होता है? पृथ्वी, और पृथ्वी के द्वारा जो धारण किया जाए वो उसका ऊपर का अचल है यानी पर्वत है। तो इस प्रकार से धराधर। इसी प्रकार से महीधर भी है, मही मतलब पृथ्वी होता है, धर मतलब धारण करना। और प्रभंजन, ये जो शब्द है ना ये इसमें से अलग है और यही हमारा आंसर है। प्रभंजन मतलब होता है आंधी, झकोरा, जिसमें कि बहुत तेज हवा चलती, झंझावात भी आप कह सकते हैं। और अद्रि जो शब्द है ये पर्वत का पर्यायवाची है ही है। तो इन सब में अगर देखा जाए तो पर्वत का एकमात्र यही पर्यायवाची नहीं है। इसके बाद आगे चलते हैं, प्रश्न संख्या 3 में आपसे पूछा गया कि परशुराम शब्द का पर्यायवाची जो नहीं है वो आपको बताना है। तो परशुराम एक ऋषि थे और इनके पिता का नाम जमदग्नि था और इनकी माता का नाम रेणुका था। ठीक है, भगवान विष्णु के अंशावतार ये माने जाते थे और इनकी प्रवृत्ति थोड़ी सी उग्र थी, मतलब ये तेज या क्रोधी स्वभाव के थे आप कह सकते हैं, न्यायशील थे स्वभाव से। और इन्होंने अपनी माता का ही मस्तक धड़ से अलग कर दिया था क्योंकि इनके पिता का ऐसा आदेश था, ठीक। तो वो चीजें हैं। फिलहाल इसमें अगर देखा जाए तो पर्यायवाची आपको बताना है। भार्गव लिखा हुआ है, भृगुवंशी ये थे, ठीक है, तो इन्हें भार्गव कहा जाता है। रेणुका तनय, रेणुका इनकी माता का नाम था, बाद में फिर पुनर्जीवित हो जाती है रेणुका, ठीक है, तो रेणुका तनय ये इनका नाम हो गया। इसके अलावा भृगुनंदन, जो भृगुवंशीय हैं, मतलब महर्षि भृगु के खानदान के हैं, उन सबको भृगुनंदन कह सकते हैं, ठीक है, तो वो भी सही है। लेकिन कौशिक नंदन का जो संबोधन है वो सही नहीं है। कौशिक नंदन संबोधन ये परशुराम के लिए इस्तेमाल नहीं होता है, बाकी जितने हैं वो इस्तेमाल होते हैं। फिर आप सुनते हैं वहाँ जब भगवान राम का स्वयंवर, मतलब सीता जी का स्वयंवर होता है और भगवान राम धनुष भंग करते हैं, तो वहाँ भी परशुराम ऋषि पहुंचते हैं, एकदम क्रोधित हो जाते हैं कि शिव धनुष क्यों तोड़ा गया। इसके बाद आगे चलते हैं, चौथे नंबर के प्रश्न को देखिए, परंतु का पर्यायवाची नहीं है, ठीक है, परंतु जो शब्द है हम लोग बहुत ऐसे ही कॉमन इस्तेमाल कर लेते हैं, तो इसका इसमें से जो पर्यायवाची यानी समानार्थक ना हो वो इस्तेमाल करना है आपको, यानी चुनना है। तो अर्थात कहते हैं ना, अर्थात यानी इसका अर्थ क्या है, अर्थ जब आप बताना चाहते हैं तो लिखते हैं कि वृक्ष अर्थात इस प्रकार से, ठीक। तो ये अर्थात शब्द अलग है, बाकी जितने हैं जैसे परंतु का अर्थ लेकिन ही होता है, मगर भी होता है, मगर यह बात मुझे पसंद नहीं आई, लेकिन यह बात मुझे पसंद नहीं आई, पर भी होता है, मैं जाना तो चाहता हूँ पर लेकिन मगर मेरी जाने की इच्छा नहीं है, ऐसे तो ये सब है। अब इसमें आप देखें कि ए वाला जो है वो अलग है, बाकी जितने हैं वो तो पर्यायवाची है ही है। इसके बाद पांचवें नंबर के प्रश्न को देखें, पराग, ये कोई दूध के ब्रांड का नाम नहीं है, ये पौधे का जो मतलब पुष्प वाला हिस्सा होता है उसके अंदर उत्पन्न होने वाला पदार्थ है। तो आप बताएं कि इसका पर्यायवाची इसमें से कौन सा नहीं है। रंज, ठीक है, रंज भी कहा जाता है, रज भी कहा जाता है, दोनों इस्तेमाल होता है। फिलहाल पुष्परज, पुष्प धूलि और कुसुम, तो कुसुम तो साक्षात फूल का ही पर्यायवाची, और फूल के अंदर पराग ही नहीं, बहुत सारे अंग होते हैं, पुष्प के अंग आपने बायोलॉजी में पढ़े होंगे, तो ये सब चीज़ें। अब इसमें से कुसुम जो है ये इसका पर्यायवाची नहीं है, बाकी जितने हैं वो हैं। और यहाँ हाँ रंज नहीं होगा बल्कि रज ही होगा, अगर आप ऊपर अनुस्वार का इस्तेमाल करते हैं तो गड़बड़ हो जाएगा। इसके बाद आगे चलते हैं, प्रश्न संख्या छह में कहा गया कि परख शब्द का पर्यायवाची नहीं है। कहते हैं कि तुम्हें इस चीज़ की परख नहीं है, इस काम की परख नहीं है, तुम पारखी नहीं हो। तो ये जो परख शब्द है इसका मतलब क्या होता है? पर्यायवाची तो तभी आप सीखेंगे ना जब मतलब जानेंगे उसका। तो परख का मतलब होता है छानबीन करना, किसी चीज़ को जांच पड़ताल करना कि वो ठीक है या नहीं, या उसके अंदर कौन कौन सी कमियां हैं। तो अब इसके आधार पे आप पर्यायवाची देखें तो तफ्तीश भी वही होती है, पुलिस, पुलिस जो है वो तफ्तीश कर रही है, मामले की जांच कर रही है, और साथ में छानबीन है, तहकीकात का भी वही मतलब है। लेकिन बटोही, बटोही मतलब होता है यात्री जो कि बाट पर यानी रास्ते पर चल रहा है, तो ये इससे अलग है। इसके बाद अगले वाले को देखते हैं, प्रश्न संख्या सात में कहा गया कि पर्दा का पर्यायवाची नहीं है, पर्दा, ठीक, तो दरीचा, आवरण, यवनिका, यावनिका नहीं है वो यवनिका है, और नेपथ्य, तो यवनिका नेपथ्य, हालांकि ये रंगमंच के पर्दे होते हैं, घर के पर्दों को नेपथ्य और यवनिका नहीं कहा जाता है। जो नाटक मंडली के मंच पर लगे हुए पर्दे होते हैं ना, पर्दा हिलता हटता है, उसके बाद कोई नया सीन प्रस्तुत होता है, आपने रामलीला का जो मंचन है वो देखा होगा, या ऐसे भी, तो उसमें जो पर्दे लगे होते हैं उसको नेपथ्य यवनिका कहा जाता है। आवरण जो है ये किसी भी पर्दे को बोल सकते हैं क्योंकि वो ढकता ही तो है।
लेकिन दरीचा, दरीचा किसको कहते हैं? ये खिड़की को बोला जाता है। जो छज्जेदार खिड़की होती है ना, आगे उसकी जगह होती है, उसको कहते हैं दरीचा। इसके बाद आगे चलते हैं तो इसका ए वाला जो आंसर है वो इससे अलग है, पर्दे का वो पर्यायवाची नहीं है। पराक्रम का पर्यायवाची आपको देखना है। अब यहाँ पर जो न हो वो तलाशना है, ठीक है, मतलब तीन जो है वो पर्यायवाची है, तो वो आपकी जानकारी के लिए। अब इसमें ताकत है, पुरुषार्थ है, पौरुष है, तो भाई ये सब तो है ही है। लेकिन कोविद, कोविद का मतलब क्या होता है? ये रामनाथ कोविंद की बात नहीं हो रही है, यहाँ पर कोविद का मतलब होता है गुणगान करने वाला या भक्त, ठीक। जैसे आप हनुमान चालीसा पढ़ते हैं तो उसमें एक लाइन आती है कि कवि कोविद कही सके कहाँ ते, मतलब भक्त और जो गुणगान करने वाले गण हैं, आपके अनुचर हैं, वो कहाँ तक आपकी महिमा का गान कर सकते हैं। तो कोविद शब्द उसी से संबंधित है और यहाँ पर वो पराक्रम से संबंधित नहीं है। तो ऊपर वाले तीन तो सही है, लेकिन नीचे वाला गलत है और वही हमें चाहिए था। इसके बाद अगले वाले को देखते हैं। प्रश्न संख्या नौ में कहा गया कि परिपाटी, पद्धति और प्रचलन ये किसके पर्यायवाची? तो परिपाटी, पद्धति और प्रचलन कहते हैं कि हमारे परिवार की यही परिपाटी है, ऐसी ही परिपाटी है और हम उसी पर चल रहे हैं। तो इसका मतलब क्या है? परंपरा, या उसी को कहा जाता है रिवाज, रीति रिवाज, ठीक, परंपरा भी कह सकते हैं। फिलहाल यहाँ पर जो दिया हुआ है उसके हिसाब से रिवाज इसका सही उत्तर हो जाएगा। पर्यायवाची हमें तलाशना था तो चार पर्यायवाची तो कम से कम आपने देखे ही, परिपाटी, पद्धति, प्रचलन, रिवाज, और इसी में जोड़ लीजिए परंपरा, रीति, ये सब भी। नीचे जो दिया है वो सब इसके पर्यायवाची नहीं होंगे, वो देखकर मालूम हो रहा है। कोपल मतलब क्या होता है? जो नई नवेली पत्ती पौधे से निकलती है। और दामन मतलब होता है आंचल, ठीक। इसके अलावा परिवार का तो मतलब आप जानते ही हैं। अगले वाले को देखते हैं, परिवर्तन का पर्यायवाची नहीं है। युग परिवर्तन, समय परिवर्तन, देश परिवर्तन। अब इसमें आप देखिए परिवर्तन का मतलब क्या होता है? बदलाव। तो बदलाव तो यहाँ साक्षात दे दिया है, तो वो पर्यायवाची तो होगा ही, वो कैसे बाहर हो सकता है। हेर फेर, किसी चीज का आप हेर फेर कर रहे हैं, यानी उसमें क्या कर रहे हैं? फेर बदल कर रहे हैं, परिवर्तन ला रहे हैं, तो वो भी होगा। तब्दीली, इस चीज को तब्दील करने की आवश्यकता नहीं है, ये जैसा है वैसे ही रहने दो। तो इसका मतलब क्या है कि तब्दील करने का तात्पर्य होता है परिवर्तन। लेकिन परिमार्जन, परिमार्जन का मतलब क्या होता है? ये अलग शब्द है और यही हमारा उत्तर है, ये परिवर्तन का पर्यायवाची नहीं है। ये सीधा सीधा बदलाव है, लेकिन इसमें मार्जन किया जाता है, मतलब पहले जो मूल वस्तु है उसको माजा जाता है, जैसे बर्तन माजा जाता है ना, मतलब उस पे जो जूठा या गंदगी चिपकी होती है उसको हटाने के लिए किसी खूजे या फिर जो स्क्रबर होता है उससे रगड़ा जाता है। तो इससे क्या होता है, बर्तन चमकीले साफ हो जाते हैं। तो वही चीज़ यहाँ पर साहित्य के साथ या जो अन्य विधाएँ होती हैं उसके साथ की जाती है, परिमार्जन किया जाता है। मतलब जो मूल साहित्य या मूल रचना है उसका, उसको माज दिया जाता है, यानी मार्जन किया जाता है, तो उसकी जो अशुद्धियां हैं वो निकल जाती हैं। तो ये बदलाव नहीं है, उस चीज़ को प्यूरिफाई करना है, तो ये अलग है इससे, परिमार्जन इसका इसमें से उत्तर हो जाएगा। इसके बाद ग्यारहवें को देखते हैं।
निम्नलिखित में से अशुद्ध वर्तनी आपको तलाशनी है। अब यहाँ देखें, अवहेलना दिया है, अपमान दिया है, तिरस्कार दिया है, तो ये सब तो है ही है, ठीक, ये सब तो इसमें एक जैसे हैं। अशुद्ध वर्तनी का मतलब आप इसमें देख रहे हैं, बाकी जितने हैं वो सही हैं। अवहेलना ऐसे ही लिखा जाता है, अपमान भी ऐसे ही लिखा जाता है और तिरस्कार भी ऐसे ही लिखा जाता है, लेकिन परिष्कार ऐसे नहीं लिखा जाता है। वहाँ मूर्धन्य श इस्तेमाल होता है, वो भी आधा। जहाँ आप ये सामान्य स देख रहे हैं ना, उसकी जगह पे मूर्धन्य श आधे रूप में यानी हल स्वर में उच्चारित होगा, तो परिष्कार होता है। इसके बाद अगले वाले को देखते हैं। प्रश्न संख्या बारह में आपसे कहा गया कि अशुद्ध वर्तनी किसकी है, जरा बताइए। तो चतुष्पाद है, अनुताप है, पश्चाताप है और अफसोस है। तो अफसोस होता है ना कि अफसोस, मतलब फ जो है ना वो आधा रहता है, माफ कीजिएगा, फ जो है वो पूरा रहता है ना कि आधा। यहाँ आप देख रहे हैं ये आधा लिखा हुआ है, इसीलिए गलत है। चतुष्पाद का मतलब क्या होता है? चौपाया, जिसके कि चार पैर हों। और अनुताप का मतलब होता है पश्चाताप, वही पछतावा, गलती का एहसास हुआ तो पछता रहे हैं, पश्चाताप का मतलब आप जान ही रहे हैं। इसके बाद आगे बढ़ते हैं, प्रश्न संख्या तेरहवें को देखिएगा। अशुद्ध वर्तनी आपको तलाशनी है तो पांडुलिपि लिखा हुआ है। पांडुलिपि का मतलब क्या होता है? हाथ से लिखी गई जो लिपि होती है या लिखावट होती है, मतलब किसी भी किताब की पहले पांडुलिपि तैयार होती है। आजकल तो डिजिटल जमाना है तो उसकी डिजिटल लिपि तैयार हो जा रही है, मतलब कंप्यूटर पे ही लिख दे रहे हैं किताब को। लेकिन पहले के समय में उसको पेन और कागज से लिखा जाता था, काफ़ी मेहनत का काम होता था। आजकल मेहनत कम हो गई है और गुणवत्ता घट गई है। पहले के कवि और लेखक बड़ी मेहनत करते थे, सिर्फ रचना करना ही नहीं, उसको कागज पर उतारना और बाकायदा छपवाने के लिए एक प्रकाशन से दूसरे प्रकाशन में भटकना, ये उनकी नियति होती थी। इतने अमीर और इतने आ, मतलब पब्लिसिटी वाले कवि नहीं होते थे, तो वो पांडुलिपियां तैयार करते थे, ठीक है, तो वो इसमें से सही दिया हुआ है। इसके अलावा हस्तलिपि का भी वही तात्पर्य है जो पांडुलिपि का है। पांडुलेख का भी वही मतलब है, लेख, लेख क्या है? लिखने वाली चीज, मतलब लिपि ही है। लेकिन आडंबर जो यहाँ लिखा हुआ है ना, तरीका यहाँ वर्तनी असल में पूछी जा रही थी, ऐसे नहीं लिखा जाता है। ड के ऊपर या तो आप ऐसे लगा दीजिए, और वही लगाना भी होता है अनुस्वार, तो यहाँ इस प्रकार से लिखा जाता है, मतलब आडंबर, ये आप देख रहे हैं, इसके बाद ब और र लिख लीजिए। आडंबर का मतलब क्या होता है? दिखावा। तो ये आपने देखा, इसमें वर्तनी किसकी गलत है? आडंबर की। बाकी जितनी वर्तनियां हैं वो सही लिखी हुई हैं। इसके बाद अशुद्ध वर्तनी वाला यहाँ भी ढूंढना है तो पाखंड लिखा है, विक्षिप्त लिखा हुआ है, अंबिका लिखा है और ओरस लिखा है। औरस होता है, जारज और औरस आप सुनते हैं ना, तो ये औरस होता है, यहाँ अ होना चाहिए था जबकि ओ दिया है, तो एक मात्रा की वजह से ये गलत है। बाकी जितने हैं वो ठीक है। विक्षिप्त मतलब क्या होता है? जिसकी की बुद्धि लुप्त हो गई, यानी वो पागल नहीं है लेकिन कुछ दिमाग से सिरफिरा है। इसके बाद आगे चलते हैं, अंबिका का मतलब आप समझ ही रहे हैं। अंबिका, अंबा, ये जो शब्द है ना, ये दुर्गा जी के पर्यायवाची है। इसके बाद नेक्स्ट प्रश्न संख्या पंद्रह, निम्नलिखित में से अशुद्ध वर्तनी आपको तलाशनी है तो अपर्णा है, शैलजा है, रुद्राणी है और सर्वमंगला है।
अब यहाँ अगर आप देखें तो अपर्णा जो शब्द है वो एकदम ठीक ठाक लिखा है, देवी दुर्गा का पर्यायवाची है। शैलजा जो है ये माता पार्वती का पर्यायवाची है, ये दुर्गा जी का नहीं है। देखिए, देवी दुर्गा के और माता पार्वती के पर्यायवाची में कभी कभी ओवरलैपिंग हो जाती है, तो पर्यायवाची तक तो वो ठीक है, लेकिन अगर अगर एकदम एग्जैक्ट दे दे और उसमें से दोनों विकल्प मौजूद हों, जैसे कि प्रश्न पूछा और उसमें दुर्गा भी लिखा हो और पार्वती भी लिखा हो, तो ये ध्यान दीजिएगा कि कौन सा किसका है, थोड़ा बारीक अंतर। जैसे शैलजा, शैल की पुत्री यानी शैल से जा यानी उत्पन्न हुई, जन्म ली हुई, तो ये कौन है? हिमालय की पुत्री पार्वती जी हैं, तो ये पार्वती का पर्यायवाची। रुद्राणी, रुद्र कौन है? भगवान शिव हैं, तो उनकी पत्नी अर्थात रुद्राणी मतलब माता पार्वती। वैसे ही अगर देखा जाए तो आप देखते हैं शांभवी, शंभु की पत्नी। अब शांभवी पर्यायवाची में दुर्गा जी के तौर पे भी इस्तेमाल होता है, लेकिन अगर बारीक अंतर निकालने के लिए आएगा तो वो पार्वती का ही पर्यायवाची माना जाएगा। तो ये सब है। फिलहाल इसमें हमें वर्तनी देखनी थी, तो सर्वमंगला, सर्वमंगला ये दुर्गा जी को कहा जाता है। सर्वमंगल मांगल्य लक्ष्मी के लिए भी इस्तेमाल होता है, देवियों के लिए इस्तेमाल होता है। तो यहाँ पर ब नहीं रहेगा बल्कि व रहेगा, बाकी सब ठीक। इसके बाद अगले वाले को देखते हैं। प्रश्न संख्या 16 में कहा गया कि अशुद्ध वर्तनी बताइए। अब इसमें अशुद्ध जो है उसकी तलाश आपको करनी है। तो अहंकार ठीक ठाक लिखा हुआ है, उसमें कोई समस्या नहीं। अभिमान भी ठीक लिखा है, जनतंत्र भी ठीक लिखा है, लेकिन यहाँ देखें आप प्रगल्भ कैसे लिखा हुआ है। ग होना चाहिए था, उसकी जगह घड़ी वाला घ घुसा दिया है। लिखा कैसे जाता है? प्रगल्भ लिखा जाता है ना, इस प्रकार से लिखा जाता है। तो ये वाला सही है और ये वर्तनी गलत दी है। इसके बाद अगले वाले को देखते हैं। प्रगल्भ मतलब क्या होता है? जो बढ़ बढ़ कर बोले, यानी बोलने में जरा भी चूके ना। इसके बाद अगले वाले को देखते हैं। बहिर्मुखी भी कहा जा सकता है उसे, हालांकि दोनों में थोड़ा फर्क होता है। अशुद्ध वर्तनी आपको इसमें से बतानी है। तो वसुंधरा लिखा हुआ है, वसुंधरा मतलब क्या? धरती, रोशनी। इसके अलावा प्रियतम लिखा है और शेष नाग लिखा हुआ है, शेष नाग लिखा हुआ है। यहाँ पर जो स लिखा है ना, समोसा वाला स, उसकी जगह पे मूर्धन्य श लगा दीजिएगा तो ये सही हो जाएगा। अब इसमें आपको वही बताना था कि अशुद्ध वर्तनी किसकी है, तो शेषनाग की है, बेशक ठीक। यहाँ लिखते कैसे हैं? यहाँ मूर्धन्य श का इस्तेमाल करते हैं। इसके बाद आगे बढ़ते हैं। शेषनाग कौन थे? ये भगवान विष्णु के आसन के तौर पर इस्तेमाल होते हैं, मतलब उन्हीं की तो शैया है, पूरा एक बढ़िया बिस्तर है, उसमें माता लक्ष्मी और भगवान विष्णु दोनों जने विराजते हैं। और लक्ष्मण जी के तौर पे इन्होंने पृथ्वी पर अवतार लिया था। इसके बाद जब द्वापर आता है तो उसमें ये कृष्ण के बड़े भाई बनते हैं बलराम के तौर पे। इसके बाद आगे चलते हैं, प्रश्न संख्या 18 में कहा जा रहा है कि निम्नलिखित में से अशुद्ध वर्तनी किसकी है, जरा बताइए। तो किसलय लिखा हुआ है, इसके अलावा प्रताड़ना लिखा हुआ है, शेषनाग यहाँ सही ढंग से लिखा हुआ है, लेकिन साथ में क्या लिखा है? फणींद्र। ये गलत है, ऐसे नहीं लिखा जाता, पेड़ वाला अड़ा नहीं रहेगा, ये गणित वाला अड़ा रहेगा, ऐसा वाला, ठीक है, फणींद्र। तो ये लिखने का तरीका है। फण मतलब क्या होता है? सर्प का फन जो हम लोग कहते हैं, मतलब सांप का जो फन होता है, तो ये फणींद्र है यानी सर्पों के राजा है, तो शेषनाग को कहा जाता है। तक्षक यहाँ नहीं होगा और न वासुकी होगा, शेषनाग को सर्पों का राजा माना जाता है। तो ये फणींद्र जो है उन्हीं का पर्यायवाची है, फिलहाल ये गलत लिखा है। इसके बाद अगले वाले को देखते हैं। उन्नीसवें में कहा जा रहा है कि अशुद्ध वर्तनी किसकी है, तो पयोधर लिखा है, इसके अलावा वरिधर लिखा हुआ है।
पयोधर किसको कहा जाता है? तो पयोधर स्तन को भी कहा जाता है, माता का स्तन, और बादलों को भी कहा जाता है, क्योंकि पय जो शब्द है ना, ये दूध के लिए भी इस्तेमाल होता है, मतलब दूध के अर्थ में भी और पानी के लिए भी। तो पानी को जो धारण करे वो बादल है, और जो दूध को धारण करे और बच्चे का पोषण करे वो माता का स्तन है, इस प्रकार से। तो ये हो गया। और वरिधर जो लिखा है ना, वो वारिधर होना चाहिए था, मतलब वारी का अर्थ होता है पानी और धर का मतलब होता है धारण करने वाला। तो यहाँ जो शब्द है वो क्या बनेगा फिर? वारिधर अर्थात बादल। तो ये गलत लिखा हुआ है, यहाँ व के आगे एक आ की मात्रा होनी चाहिए थी। बाकी ठीक है, जैसे सारंग है तो सारंग जो है एक मल्टीपर्पज शब्द है जो कि बहुत सारे जीवों के लिए इस्तेमाल होता है। कभी कभी ये हंस को भी कह दिया जाता है, कभी कभी शेर के लिए इस्तेमाल होता है, कभी कभी हिरण को कहा जाता है, बहुत सारे हैं। और बादल तो आप देख ही रहे हैं, बाकी सबकी वर्तनी ठीक है, इसमें जो बी वाला है वो गलत है। इसके बाद देखें बीसवें नंबर के प्रश्न को, अशुद्ध वर्तनी आपको तलाशनी है। अब यहाँ वृद्धावस्था दिया है, जीर्णावस्था दिया है, बुढ़ापा दिया है और वार्धक्य दिया है। देखिए यहाँ जितने भी शब्द हैं इनका संबंध बुढ़ापे से है। जीर्णावस्था कब आती है मनुष्य की? हालांकि आवश्यक नहीं है कि बुढ़ापा आए तभी जीर्ण हो, किसी बीमारी से ग्रस्त होकर भी मनुष्य जीर्ण अवस्था को प्राप्त हो सकता है, लेकिन ज्यादातर जो कॉमन इसका दर्शन हम लोग करते हैं वो बुढ़ापे में ही करते हैं। तो ये सब वृद्धावस्था के एक तो पर्यायवाची है, वार्धक्य का भी वही तात्पर्य है, लेकिन वार्धक्य को लिखा ऐसे नहीं जाएगा और इसीलिए इसकी जो वर्तनी है वो गलत है। यहाँ पर द और आधा ध वाला कॉन्सेप्ट रहेगा, इस प्रकार से लिखा जाएगा। जैसे अर्धवार्षिक आप लिखते हैं ना, अर्ध शब्द लिखते हैं, तो वैसे ही यहाँ वार्धक्य में भी ध नीचे रहेगा और द उसके साथ रहेगा, ऊपर उड़नतूरा रहेगा। तो ये लिखने का तरीका गलत है। इसके बाद आगे चलते हैं, प्रश्न संख्या 21 को देखें, दूसरों का मुंह ताकने वाला। तो दूसरों का मुंह कौन ताकता है? जिसे कि आवश्यकता होती है, मतलब वो अपनी आवश्यकता खुद नहीं पूरी कर सकता है तो दूसरे का मुंह ताकेगा। दूसरे का मुंह ताकने वाला मत बनो, तुम खुद कमाना सीखो, आत्मनिर्भर बनो, इस प्रकार से बोल देते हैं ना। तो यही वह इसमें दिया हुआ है। परमुखापेक्षी इसका जो तात्पर्य है वो होगा। ये वाक्यांश है असल में, ये वाक्य दिया है, उसका आपको जो उचित शब्द है वो तलाशना है। तो परमुखापेक्षी, पर मतलब होता है दूसरा, मुख मतलब मुंह होता है, और अपेक्षी, पेक्षी जो यहाँ लिखा है उसका अलग कर दीजिए आप, संधि विग्रह कर दीजिए तो अपेक्षा हो जाएगा, मतलब उससे उम्मीद रखना। तो दूसरे का मुंह देखकर उससे उम्मीद रखना, ये इसका मतलब होता है। तो परमुखापेक्षी। बाकी जितने हैं वो इसमें नहीं आएंगे। परमाणु का मतलब आप जानते हैं, केमिस्ट्री में परिभाषा है, पहले माना जाता था कि परमाणु अविभाज्य है, लेकिन फिर पता लगा कि उसके अंदर इलेक्ट्रॉन, प्रोटॉन, न्यूट्रॉन और न जाने कितने सूक्ष्म कण रहते हैं, न्यूट्रिनो और मेसॉन वगैरह। फिलहाल और परंजय का मतलब क्या होता है? जो दूसरों पर जीत हासिल करे, और साथ में प्रमुखापेक्षी है, तो जो प्रमुख से अपेक्षा रखे, यानी जो मुख्य व्यक्ति है उससे अपेक्षा रखे, तो उसको प्रमुखापेक्षी कहा जा सकता है। हालांकि ये कोई शब्द नहीं है। फिलहाल इसका जो करेक्ट आंसर है वो ए वाला है। इसके बाद बाईसवें को देखते हैं, जिसका सर झुका हुआ हो।
जो लज्जित हो उसको भी कहा जा सकता है और जो सम्मान के लिए सिर झुकाए उसको भी कहा जा सकता है। लेकिन यहाँ सम्मानवश जिसका सिर झुका हो उसको ज़्यादा वरीयता देंगे। फ़िलहाल नतमस्तक, नत मतलब क्या होता है? झुका हुआ, और मस्तक मतलब सिर, तो इसमें सिंपल है। नटराज ये भगवान शिव को कहा जाता है। निकुंज, निकुंज अच्छा किसको कहा जाता है बताइए? भगवान शिव को कहा जाता है या किसी और को कहा जाता है? और नीचे दिया हुआ है निरवधि, यानी जिसकी की कोई अवधि ना हो, अवधि से रहित। इसके बाद आगे चलते हैं, तेईसवें नंबर के क्वेश्चन को देखिए। सफेदी लिए हुए जो लाल रंग होता है उसको क्या कहा जाता है? तो अगर आप लाल में थोड़ा सफेद रंग मिला देंगे तो गुलाबी रंग यानी पिंक कलर बन जाएगा। कलर कॉम्बिनेशन के हिसाब से मिलाकर देख लीजिएगा। लेकिन यहाँ पर उसको बोलते हैं पाटल। गुलाबी देखकर कुछ लोग कंफ्यूज हो जाएँगे और लगा देंगे, लेकिन ये हिंदी है और हिंदी में जो एकदम एग्जैक्ट शब्द उसके लिए बना हुआ है वही हम लोग चुनेंगे, कोई इधर उधर का नहीं चुन लेंगे। तो गुलाबी तो बाद में गढ़ा गया शब्द है, लेकिन उसका जो मूल संबोधन है वो क्या है? पाटल। इसके बाद आगे चलते हैं, प्रश्न संख्या 24 को देखिए, जिसकी आत्मा महान हो तो महात्मा हो जाएगा, ये तो सिंपल है, इसमें पहचाना जा सकता है। मनस्वी किसको कहा जाता है? जो मन से तपस्वी है, यानी मानसिक तपस्या कर रहा है, मन पर नियंत्रण है उसका। और महत्वाकांक्षा का मतलब आप जान ही रहे हैं, मतलब जो उच्च इच्छाएँ होती हैं और उसको पूरा करने के लिए मनुष्य कुछ भी कर सकता है, तो उस प्रवृत्ति को महत्वाकांक्षा कहा जाता है। और हर मनुष्य को महत्वाकांक्षी होना चाहिए, महत्वाकांक्षी होना चाहिए, स्वार्थी नहीं होना चाहिए, दोनों में अंतर होता है। और महार्घ का मतलब क्या होता है? जो कि महान हो, ये भी समानार्थी है, ठीक है, महात्मा नहीं, महान का समानार्थी। फिलहाल इसमें अगर आप देखें तो महात्मा जो शब्द है वो इसके लिए इस्तेमाल किया गया। इसके बाद देखें आप 25 को जुड़वा भाई, तो अब यहाँ पर आप देखें यमल भी दिया है, यमन भी दिया है, सहोदर भी दिया है और यमला भी दिया है। तो एक ही माँ से उत्पन्न जो संतानें होती हैं उनको सहोदर कहा जाता है। अगर बहनें हैं तो सहोदरी होंगी, यानी एक ही उदर से उत्पन्न हुई हैं, लेकिन एक ही साथ उत्पन्न हुए, एक उदर से तो उत्पन्न हुए ही, लेकिन एक साथ उनका जन्म हुआ, तो इस प्रकार के जो होते हैं बच्चे उन्हें जुड़वा कहा जाता है। अब इसमें उसके लिए शब्द क्या इस्तेमाल होगा? यमल इस्तेमाल होगा। जुड़वा भाई है तो यमल इस्तेमाल होगा, और अगर जुड़वा कन्याएँ हैं मतलब बहनें हैं तो यमली इस्तेमाल होगा। और ये जो आप देख रहे हैं यमला, तो ये आपको जट यमला पग, पगला दीवाना याद आ रहा होगा, लेकिन ये नहीं है, ठीक। इसमें यमल शब्द जो है वो इस्तेमाल। इसके बाद आगे चलते हैं, प्रश्न संख्या 26 को देखिए। समाज को नई दिशा देकर एक नए युग की शुरुआत करने वाला ऐसा कोई महापुरुष अब आजकल धरती पर जन्म नहीं ले रहा है, पहले लोग लेते थे। तो इसमें आप देखें युग प्रवर्तक उसे कहा जाता है, जैसे आदि शंकराचार्य, विवेकानंद या दयानंद सरस्वती, या और भी पीछे आप चले जाएँ तो भगवान कृष्ण जैसे जो युग प्रवर्तक थे, तो ये लोग आते हैं। और भी हैं, बहुत बड़े बड़े महापुरुष हैं, अलग अलग धर्मों में हैं, यहाँ सभी धर्मों में युग प्रवर्तक हुए हैं, लेकिन अब होने बंद हो गए। अब मनुष्य स्वार्थी और लालची ही सिर्फ है। चलिए, युद्ध पोत का मतलब क्या होता है? जो लड़ाकू जहाज होता है, लेकिन पोत शब्द ये उड़ने वाले जहाज के लिए इस्तेमाल नहीं होता है, ये जलयान के लिए इस्तेमाल होता है। तो पानी में रहकर जो युद्ध करे उसको कहते हैं। रक्त बीज ये एक राक्षस का नाम था।
इसको वरदान प्राप्त था कि तुम्हारी खून की बूंद जहाँ से टपकेगी, मतलब जहाँ जमीन पर टपकेगी, जमीन को स्पर्श करेगी, वहां से नया राक्षस पैदा हो जाएगा। तो इस प्रकार से रक्त बीज को मारना ही असंभव था। जितना उसको मारेंगे खून बहेगा, उतना ही ज्यादा वो नए राक्षस पैदा करेगा। तो आज का समय नहीं था कि जहर देकर मार देते या फांसी पर चढ़ा देते कि खून टपके ही ना, लेकिन पहले के समय में मार काट ही होती थी। तो देवी काली ने फिर खप्पर लिया, ठीक है, कटोरा लिया और उसमें उसका खून रोप रोप कर वो पीती जाती थी और उसको मारती जाती थी। तो इस प्रकार से उन्होंने संहार किया था। तो रक्त बीज और यवनिका का मतलब आप समझ ही रहे हैं। यवनिका मतलब क्या होता है पता है कि नहीं? पीछे आपने अभी देखा है, यवनिका का मतलब एक तो आवरण होता है, पर्दा, और एक और अर्थ होता है, वो अगर आपको पता हो तो बताइएगा। इसके बाद अगले वाले को देखते हैं, प्रश्न संख्या 27। विभिन्न वनस्पतियों और औषधियों से जो तैयार पदार्थ होता है या रस होता है उसको क्या कहा जाता है? तो यहाँ चूंकि उचित विकल्प नहीं दिया हुआ है, ठीक है, इसीलिए हम लोग रसायन को चुनेंगे। रसायन ये रसायनों से उत्पन्न होता है, रसायन कहीं से संश्लेषित किए जाते हैं तो वो वनस्पतियां हो सकती हैं। वैसे इस प्रकार का जो वाक्य होता है ना, उसमें एक विकल्प आपको दिखाई देगा सोमरस, जो कि औषधियों का ही घोल होता है, अर्क होता है, तो वो भी आप चुन सकते हैं। फिलहाल यहाँ रसायन हो जाएगा। इसके बाद 28 को देखते हैं। वह पर किया नायिका जिसका कि पर पुरुष प्रेम दूसरों को ज्ञात हो, मतलब वह जो स्त्री है वह दूस-, दूसरे कई सारे पुरुषों के साथ अवैध संबंध रखती है और उसकी जानकारी पूरे दुनिया भर को है। अब ऐसी स्त्रियां कौन सी होती हैं आप जानते हैं। अब इसमें अगर आप देखें तो उसे क्या कहा जाएगा? लक्षिता कहा जाएगा। लक्षिता क्यों कहा जाएगा? क्योंकि उसको अब लक्ष्य, टारगेट बनाया जाएगा। स्त्री ऐसे किसी को अपना समर्पण नहीं करती है, विवशता होती है तो ही करती है। लोग वैश्या को बुरी निगाह से देखते हैं, लेकिन विवशतावश ही ऐसा होता है, कोई खुशी खुशी नहीं करता है, ठीक। तो अब जब वो एक बार ऐसा कर देती है तो जो पितृसत्तात्मक समाज है उसको एक बहाना मिल जाता है उसे लक्ष्य बनाने का, टारगेट बनाने का, इसीलिए कहा गया है उसे लक्षिता। तो ये शब्द है इसमें। रक्षिता का मतलब जिसका कि रक्षण किया जा रहा हो, और नीचे आप देख रहे हैं योगिता मतलब जो योग को करे, योग विद्या को जाने, और लघिमा एक सिद्धि का नाम है जिसमें कि मनुष्य छोटा हो सकता है, मनचाहे आकार को धारण कर सकता है। इसके बाद आगे चलते हैं, संपूर्ण सृष्टि को नियमित करने वाला योगी ऐसे कौन थे? आदि शंकराचार्य। तो अब इसमें आप देखें योगीश्वर उसे कहा जाता है, और आदि शंकराचार्य से भी पहले यह भी कहा जाता था कि भगवान शिव के वो अवतार हैं, तो भगवान शिव भी इसी प्रकार के योगीश्वर थे, और भगवान कृष्ण को भी कहा जाता है। फिलहाल योगीश्वर जो शब्द है वो इस्तेमाल होगा, जो कि पूरी सृष्टि को नियमित करे। सृष्टि को नियमित करने, नियंता के तौर पे हम किसको देखते हैं? भगवान को ही देखते हैं, यानी ईश्वर को, और वो योग विद्या से जुड़ा हुआ है तो योगीश्वर। बाकी जो है युग प्रवर्तक को आपने पीछे देख ही लिया। योगकार का मतलब क्या होता है? जो योग को करे और कोई नहीं इसमें होगा नहीं। इसके बाद आप देखें आगे उनतीसवें प्रश्न को। इस उनतीसवें प्रश्न में आपसे कहा गया कि सिद्धि जिसके प्रभाव से सिद्ध पुरुष यथेष्ट, यानी अपनी इच्छा अनुसार, अपनी इष्ट या इच्छा अनुसार ही कहा जाएगा, वही बात है। इष्ट का मतलब क्या होता है? चाहा हुआ, कामना के हिसाब से छोटा और हल्का हो सकता है।
तो ये वाली जो सिद्धि होती है, इसी को लघिमा कहा जाता है, जो कि लघु रूप धारण करने में सहायता करे। भाई छोटा होगा आकार में तो अपने आप वज़न तो कम हो ही जाएगा। ऐसा तो है नहीं कि आपका वज़न सत्तर किलो है और आपकी हाइट जो है वो मान लीजिए पाँच फुट नौ इंच है और आपका, आपने ये सिद्धि प्राप्त कर ली, आप छोटे हो गए तब भी आपका वज़न सत्तर किलो ही रहेगा, वज़न भी तो कम होगा साथ में, तो वो चीज़ है। और दोनों चीज़ जब एक साथ मिलती है तो ये सिद्धि जो है ये लघिमा कहलाती है। और अष्ट सिद्धियाँ होती हैं, आठ सिद्धियाँ होती हैं। ये आठों सिद्धियाँ माता सीता के आशीर्वाद से महावीर हनुमान जी के पास थी। तो आपने सुना होगा कि जब वो लंका में प्रवेश करते हैं तो दरवाजे पर एक राक्षसी पहरा दे रही होती है जिसका नाम था लंकिनी, और वो किसी को अंदर इंटर नहीं करने देती थी, सिक्योरिटी गार्ड थी लंका की। और वो हनुमान जी को रोक नहीं पाती है, मतलब वो हनुमान जी जो है वो सूक्ष्म रूप धारण करके मच्छर के साइज का अपना आकार बनाकर लंका में प्रवेश करने की कोशिश करते हैं। वो सो रही होती है लेकिन एकाएक चौकन्नी होकर देखती है और उन्हें पहचान जाती है। और उसके बाद फिर हनुमान जी बड़े हो जाते हैं और उसे घूसे से मारते हैं तो उसे एहसास होता है कि ये कोई दिव्य पुरुष है और वो क्षमा मांगती है। तो ये सब है, फिलहाल इसमें लघिमा हो जाएगा। नीचे जो शब्द आप देख रहे हैं, राका दिया है, यतिभंग दिया है, मातली दिया है, तो इन शब्दों के अपने मतलब है। जैसे राका जो है ये चंद्र, चंद्रमा की जो चांदनी मतलब ज्योत्सना होती है उसको कहा जाता है, खासतौर पे जो पूर्णिमा का चाँद होता है, बिखरी हुई चांदनी होती है उसको कहते हैं। यतिभंग, जो यति को भंग कर दे मतलब छंद का, छंद को तोड़ने वाली जो विधा होती है उसको कहते हैं। और साथ में मातली, मातली जो शब्द है ये इंद्र के सारथी के लिए इस्तेमाल होता है। इंद्र का रथ दिव्य रथ था, ठीक, और उसको जो चलाने वाले सारथी थे उनका नाम था मातली। इसके बाद आगे चलते हैं, भगवान राम जब रावण से युद्ध करने लगते हैं तो इंद्र देवता भगवान राम को सपोर्ट करने के लिए मातली को रथ सहित नीचे भेजते हैं ताकि आप रथ पर सवार होकर युद्ध करिए और बराबरी का मुकाबला रहे। इसके बाद देखें तीसवें नंबर के क्वेश्चन को, विवाह में मिला हुआ जो धन होता है उसको क्या कहा जाता है? दहेज कहा जाता है और क्या कहा जाता है, लेकिन यहाँ दहेज शब्द दिया नहीं है, ये हिंदी है तो यहाँ अच्छे शब्दों का वर्चस्व है और यौतिक हो जाएगा, ठीक है, यौतुक कहा जाता है, ठीक। इसके बाद और दहेज में मिला हुआ धन क्या होता है? वो भीख ही तो होता है। यूप जो है ये क्या होता है? यहाँ यूप शब्द आप देख रहे हैं, ये स्तंभ का नाम होता है। मतलब जैसे पहले के समय में यज्ञ होते थे, आज के समय में तो यज्ञ करके पंडित जी को दक्षिणा देकर रवाना कर देते हैं, उसके बाद वो खत्म हो जाता है सब। लेकिन पहले के समय में जब यज्ञ होते थे तो पहले खंभे गाड़े जाते थे, वो खंभे या तो पत्थर से बनाए जाते थे और नहीं तो जो सामर्थ्यवान लोग नहीं होते थे तो वो बाँस के खंभे बनाते थे। और वो खंभे इस बात का प्रतीक होते थे कि वहां पर यज्ञ, यज्ञ की अग्नि प्रज्वलित है और उसमें अब आहुतियां पड़ रही हैं, और जब तक यज्ञ होता था तब तक वो जो प्रतीक स्तंभ है वो वहां गड़े रहते थे, तो उन्हीं को यूप कहा जाता था। और नीचे आप यक्ष देख रहे हैं तो यक्ष एक बिरादरी होती है, मतलब ये जैसे देवता, दानव, किन्नर, यक्ष, गंधर्व, इस प्रकार की जातियां होती हैं, मतलब ये जीव होते हैं असल में। और मठाधीश का मतलब क्या होता है? जो मठ का रखवाला हो, मठ का रक्षक हो। इसके बाद मतलब मठ का अधिपति हो। इसके बाद देखें इकतीसवें नंबर के प्रश्न को, तत्सम शब्द आपको तलाशना है तो यहाँ दिया है इधर, इतना, ओह को और उल्लू। अब इसमें जितने हैं वो सभी तद्भव हैं और मजबूरी वश हमें इसको चुनना पड़ रहा है। ये ओह को जो शब्द है ना, ये तत्सम नहीं है।
तत्सम नहीं है, ये अर्ध तत्सम है। मतलब तत्सम से तद्भव बनने की क्रिया के बीच में जो शब्द फंस जाते हैं उनको कहा जाता है अर्ध तत्सम। तो ये जो ओह को शब्द है ये बीच में फंसा हुआ है, ना तो ये पूरी तरह से संस्कृत है ना पूरी तरह से हिंदी है। इसके बाद आगे चलते हैं, लेकिन यहाँ चूंकि बाकी विकल्प और ज्यादा अयोग्य थे, मतलब किसी काम के नहीं थे, तो इसीलिए हमें सी को चुनना पड़ रहा है। नेक्स्ट प्रश्न संख्या बत्तीस में कहा गया कि कौन सा तद्भव तत्सम युग्म जो है वो त्रुटिपूर्ण है। तो यहाँ आप देखें कि इक्यासी लिखा है और उसका जो संस्कृत अनुवाद है वो एक त्रिंशत होता है, संस्कृत की गिनतियां। और आलस का आलस्य होता है, आसरा का आश्रय होता है, इलायची का एला होता है। ये ध्यान दीजिएगा, ये सही दिया है, लेकिन ऊपर वाला गलत है। इक्यासी का एकाशीति होता है। अशीति मतलब क्या होता है? अशीति जो शब्द है इसका मतलब होता है अस्सी, अस्सी मतलब एट्टी। और उसमें आपने क्या किया, यहाँ इक्यासी की बात हो रही है ना, मतलब अस्सी में आपको एक जोड़ना है तो एक का एक ही होता है, तो एकाशीति। जब संधि आप करेंगे तो शब्द क्या बनेगा, एकाशीति यानी इक्यासी। इसके बाद आगे चलते हैं, तो यही वाला इसमें गलत दिया है। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर थर्टी थ्री में कहा जा रहा है कि कौन सा तद्भव तत्सम युग्म जो है वो त्रुटिपूर्ण है। तो आरसी, आरसी जो शब्द है इसका तत्सम होता है आदर्शिका। अब ये होता क्या है, पहले जो सही उत्तर है उसको देख लेते हैं, फिर जो अर्थ होगा उसको भी देखेंगे। तो आपका आत्म होता है, आप आइए यानी आत्म, आत्मा से जुड़ा हुआ। और आभूषण, आभूषण का यहाँ लिखने का तरीका आप देख लीजिए, उबटन का उद्वालन लिखा हुआ है, ऊर्ध्वतन होता है ना, यहाँ उद्वालन लिखा हुआ है। उद्वालन का मतलब क्या होता है, किसी चीज को उबालना, औटाना जो क्रिया होती है उसको कहा जाता है। तो ये जो शब्द यहाँ दिया है ना तद्भव तत्सम के जोड़े में, ये गलत है और गलत ही हमें चाहिए था। अच्छा, अब आदर्शिका का मतलब समझ लीजिए। देखिए पहले के समय में अंगूठियां बनती थी और वो मुदरियां या अंगूठियां जो होती थी उसमें नग के स्थान पर शीशा जड़ा जाता था, शीशे का काम होता था और वो शीशा एक छोटे से दर्पण का काम कर लेता था, यानी आवश्यकता पड़ने पर उसमें मुंह भी देखा जा सकता था। जैसे आज के समय में मेकअप बैग जो होता है उसमें लिपस्टिक ठीक करने वाला शीशा नहीं होता है, मस्कारा और लिपस्टिक ठीक करते हैं। तो वैसे ही पहले के ज़माने में ये आदर्शिका होती थी और वो हाथ में होती थी आपके, मतलब अंगूठी में है तो हाथ ही में रहेगी ना, इसीलिए कहा जाता था कि हाथ कंगन को आरसी क्या और पढ़े लिखे को फारसी क्या। तो ये कहावत वहीं से बनी। तो ये हमने देखा, आदर्शिका का वही मतलब है। इसके बाद आगे बढ़ते हैं, प्रश्न संख्या चौंतीस में कहा जा रहा है कि कौन सा तद्भव तत्सम युग्म जो है वो त्रुटिपूर्ण है। अब इसमें आप देखिए, इमली को अमलिका कहा जाता है क्योंकि उसमें ढेर सारा टार्टरिक एसिड होता है। और उसके बाद देखिए उपासना का उत्पद्यते, उत्पद्यते ये किसका होता है, उत्पन्न करने का, किसी चीज को उत्पादन करने का जो तत्सम रूप है वो उत्पद्यते कहलाता है। उपासना तो खुद ही एक तत्सम शब्द है, ठीक है, उपासना कोई तद्भव नहीं है। तो यहाँ ये दो तत्सम शब्दों का आपस में पेयर बना दिया है और इसीलिए ये जो युग्म है ये त्रुटिपूर्ण है। उल्लू का उलूक होता है, लक्ष्मी जी का वाहन, और इसके नीचे आप देख रहे हैं कंधा, तो कंधे का स्कंद होता है बेशक। इसके बाद पैंतीसवें नंबर के प्रश्न की ओर बढ़ चलते हैं। यहाँ देखिए तत्सम दिया है, मतलब तत्सम शब्द कौन सा है वो पहचानना है आपको। तो केला, कछुआ, कारज, और नीचे दिया है कुत्र मतलब कहाँ, कुत्र गच्छति यानी कहाँ जा रहे हो। तो कुत्र जो शब्द है ये तत्सम है, संस्कृत का है और संस्कृत मूल से निकले हुए जो शब्द हैं वही तत्सम होते हैं, उनका रूप परिवर्तित नहीं हुआ है। रूप बदला भी है तो यहाँ वो जो पहले का रूप है वो दिया हुआ है, तो कुत्र इसका होगा। देखिए केला का कदली हो जाएगा, कदली जो शब्द है ना वो केले के लिए तत्सम माना जाता है। कछुए का कक्षप हो जाएगा, ठीक। और नीचे आप कारज देख रहे हैं तो कार्य हो जाएगा। नेक्स्ट प्रश्न संख्या छत्तीस, तद्भव शब्द आपको बताना है तो कर्तव्य दिया है, बंध्या दिया हुआ है, वंध्या दिया है असल में, कपाट दिया है, तद्भव आपको ढूंढना है, ठीक है। जो आप देख रहे हैं वो तत्सम है। और काम दिया है तो काम का कार्य होता है, ठीक, कार्य होता है, यहाँ पर दिया है काम तो ये तद्भव है। बाकी जो है उसमें थोड़ा सा वर्तनी का यहाँ दोष है भाई। देखिए कर्तव्य लिखा जाता है ना तो ये त के साथ आधा त भी होता है, ऐसे लिखा जाता है, थोड़ा सा यहाँ वर्तनी का दोष है, बाकी सब ठीक है। काम इसका आंसर हो जाएगा। इसके बाद अगले वाले को देखते हैं। प्रश्न संख्या सैंतीस में कहा गया कि तद्भव शब्द कौन सा है, तो इसमें आप देखिए ऊपर ही दिया है ग्वाला, गणेश, घटिका और साथ में घोटक। तो ग्वाला का, ग्वाला जो शब्द है ये तद्भव है पहली चीज, तो ये हमारा उत्तर है। इसका तत्सम क्या होगा? गोपाल। इसीलिए भगवान कृष्ण को भी गोपाल कहा जाता था, मतलब उन्हीं को कहा जाता था। वैसे आप किसी भी ग्वाले के लिए गोपाल इस्तेमाल कर सकते हैं, बशर्ते कि वो गाय का पालन करता हो। गोपाल यानी गो को पालने वाला, जो गौ होती है यानी गाय, उनका पालन पोषण करने वाला, तो जो ही ऐसा करता है वो गोपाल है। फिलहाल ग्वाला का ये शुद्ध तत्सम है। बाकी जो है उनका मतलब आप देख ही रहे हैं, गणेश जी को बताने की आवश्यकता ही नहीं है। हाँ, घटिका, ये घड़ी को कहा जाता है। घड़ी मतलब यहाँ पे वो दीवार घड़ी नहीं, घड़ी भी समय बताती है। तो यहाँ ये घटिका पहले के समय में घड़ियां नहीं होती थी, तो सूर्य के प्रकाश और चंद्रमा की रोशनी को देखकर अंदाजा लगाते थे कि कितना समय हुआ है ना, यही करते थे। तो उसी आधार पे, सूर्य की स्थिति के आधार पे तय होने वाला जो समय अंतराल होता था उसको घड़ी कहा जाता था कि दो घड़ी का समय हो गया, चौघड़िया मुहूर्त चल रहा है, ऐसे बोलते हैं ना। तो ये घड़ी शब्द जो है ये समय को मापने का एक मात्रक है पुराने समय का, तो उसका जो शुद्ध तत्सम है वो घटिका होता है। घोटक ये घोड़े को कहा ही जाता है। नेक्स्ट प्रश्न संख्या कौन सा है, ये अड़तीसवां, ठीक। तो तत्सम शब्द आप, आप इसमें से देख लीजिए, तत्सम शब्द आपको बताना है, यानी बाकी तद्भव है। तो खंड, खंडहर लिखा हुआ है, खोता लिखा हुआ है, अभी क्या होता है बताएंगे, ठीक है। खीर लिखा हुआ है और साथ में क्या चीज है, गोत्र। तो गोत्र जो शब्द है ये असल में तत्सम है, बाकी जितने हैं वो तो तद्भव है। खंडहर का क्या होता है, खंडगृह होता है, यानी जो टूटी फूटी एकदम ध्वस्त इमारत हो उसको कहा जाता है। खोता क्या होता है, खोता मतलब घोंसला होता है, चिड़िया का जो घोंसला होता है ना उसको खोता कहते हैं। इसके बाद आगे चलते हैं, खीर। खीर का क्षीर होता है। खीर क्या होती है ये बताने की जरूरत नहीं, आपने हजारों बार खाई होगी। लेकिन हाँ, इसमें जो गोत्र शब्द है इसका मतलब क्या होता है, तो पहले के समय में जो ऋग्वैदिक काल था, आप इतिहास में भी पढ़ते हैं प्राचीन भारत में, तो उसमें आप देखते हैं कि गायों का बड़ा महत्व था, गाय को अघन्या कहा जाता था, है ना। तो गाय पालने के, पालने वाले लोगों की तादाद बहुत ज्यादा होती थी और किसी भी धन से ज्यादा मूल्यवान गौधन होता था, जिसके पास जितनी ज्यादा गायें होती थी वो उतना ही अमीर होता था। तो इस आधार पे बड़ी-बड़ी गौशालाएं होती थी। और आज के समय की गौशालाएं नहीं होती थी जो कसाईयों का डेरा होती हैं, मतलब खिलाए बिना मार डालते हैं, वो अच्छे से रखते थे।
और ये जो गौशालाएँ होती थी इनको गोष्ठ कहा जाता था, यानी गाँव की, गायों के रहने का स्थान। और उसी गोष्ठ शब्द से बना है गोत्र। और एक गोष्ठ जिस ऋषि का होता था उसी का उसी का पूरा कुनबा जो था वो गायों की देखरेख करता था, तो वो सब एक गोत्र के माने जाते थे। मतलब जो ऋषि का नाम होता था उसी के हिसाब हिसाब से गोत्र चलता था। तो ये सब है। फिलहाल गोत्र इसका जो है वो शुद्ध तत्सम है, बाकी जो है वो तद्भव है। नेक्स्ट, चौखट, घर की चौखट, बताने की आवश्यकता नहीं क्या होता है। अब इसमें आपको तत्सम बताना है, तो इसका हो जाएगा चतुकाष्ठ, जो कि चार कोने वाली काठ की लकड़ी है। भाई चौखट में चार कोना तो होता ही है, ध्यान से देखिएगा, भले ही वो आयताकार होती है लेकिन उसमें चार कोने तो होते ही है ना, जैसे दरवाजे के नीचे जड़ी गई है तो चार कोने वाली हो गई, तो इसीलिए इसको चतुष्काष्ठ कहा जाता है। इसके बाद नीचे देखें चतुर्दश दिया हुआ है, चतुर्दश मतलब क्या होता है, चौदह। इसके अलावा चतुर्वेदी दिया है, जो चार वेदों का जानकार हो, ये ब्राह्मणों की एक टाइटल भी है जिसे चौबे भी कहते हैं। और इसके अलावा चौखट लिखा हुआ है तो ये गलत लिखा है, इसका सही कौन सा है, चतुष्काष्ठ। इसके बाद नेक्स्ट छाजन, जो कि ऊपर से छाया दे। अब इसको तत्सम रूप में क्या कहेंगे, तो छादन कहेंगे। इसमें से जो ज है उसको हटा के द लगा देंगे, जो कि छाया देने का काम करे, ऊपर से आच्छादित करे, वो छादन है। छज्जन नहीं कहेंगे, छज्जन और छज्जू ये सब शब्द हैं, ऐसे ही काम चलाऊं। सज्जन यानी एक सभ्य मनुष्य भद्र पुरुष को कहा जाता है, तो वो इसमें नहीं होगा। साधन का मतलब बताने की आवश्यकता नहीं है। इच्छा का विशेषण, अब यहाँ से विशेषण विशेष स्टार्ट होता है, तो आप देखें इच्छा का विशेषण इसमें से कौन कौन सा है। ज्यादातर लोगों को कंफ्यूजन विशेषण और विशेष्य वाले में ही होता है, और प्रश्न यहीं से लोग गलत भी करते हैं, बाकी जगह बचा ले जाते हैं, बाकी जगह उनकी तैयारी काम दे देती है, लेकिन विशेषण विशेषण में थोड़ी समस्या होती है। तो इसे अच्छे से एक बार रिवाइज कर लीजिएगा। यहाँ देखें ऐच्छिक दिया है, इष्ट दिया है, और बताइए कि इसमें से कौन कौन सा विशेषण है। तो इच्छा जो है ये मूल विशेष शब्द है, और इससे बनने वाले ये दोनों ही विशेषण है। आपको लग रहा होगा कि सिर्फ ऐच्छिक है, इष्ट नहीं है, लेकिन इष्ट जो शब्द है ये भी इच्छा से ही बना हुआ है, चाहा हुआ यानी जिसे, जिसकी कामना की गई हो। तो ये उपर्युक्त दोनों हो जाएंगे। इसके बाद आगे चलते हैं, 42 को देख लेते हैं। उपदेश का विशेषण शब्द आपको बताना है। उपदेश एक विशेष शब्द है, इसका विशेषण क्या होगा? तो उपदेशात्मक भी होगा, उपदिष्ट भी होगा, ये सब होंगे। तो ये आपने देखा उपर्युक्त दोनों हो जाएगा। ये सिंपल है, इसमें पहचानना आसान है, लेकिन ये आवश्यक नहीं है कि दोनों एक साथ दे, कोई एक पूछेगा, मतलब कोई एक दे देगा और कुछ पूछेगा, तो उसके आधार पर आपको सही जानकारी होनी चाहिए। नेक्स्ट प्रश्न संख्या तिरालीस में आपसे पूछा गया कि काम का विशेषण क्या है। तो अब यहाँ देखें आप, कामी, कामुक, काम्य सभी। अब ये काम वो वर्क वाला काम नहीं है, ये वासना वाला काम है, ठीक है, कामेच्छा। तो वो वाला काम जो है उसे अगर देखा जाए तो कामी ये विशेषण है जो काम, कामना से युक्त हो। कामना जो है वो दैहिक भी हो सकती है, भौतिक भी हो सकती है, दोनों चीज़ है। कामुक ये भी विशेषण ही है। इसके अलावा काम्य यानी जो कामना करने योग्य हो तो वो काम्य है। तो ये वाला हो गया, मतलब तीनों इसके विशेषण है। काम जो है मूल शब्द है यानी विशेष है, और उससे बनने वाले तीन विशेषण आपने देखे, तो उपर्युक्त सभी। इसके बाद देखिए कर्ज, कर्ज का विशेषण है। अब कर्ज का विशेषण क्या हो सकता है? कर्जदार हो सकता है, कर्जखोर हो सकता है, कर्ज घोटा हो सकता है, यानी जो कर्ज लेकर घोट जाए और फिर चुकाने का नाम न ले। तो ये तीनों ही जो शब्द हैं, यहाँ दो ही दिए हैं फ़िलहाल, तो ये यहाँ जो दोनों दिए हैं ये दोनों ही विशेषण होंगे, ठीक, ये सही है। कर्ज का विशेषण क्या हो जाएगा? ये कर्जदार भी हो जाएगा, कर्जखोर भी हो जाएगा। नेक्स्ट, कर्जखोर उसी को कहा जाता है जो कर्जा लेके खा जाए फिर डकार तक न ले। कुटिल हृदय में कौन सा विशेषण है? उस मनुष्य का हृदय बहुत कुटिल है या उसका हृदय जो है वो कुटिल है, ऐसे। तो आप बताएँ कि इसमें विशेषण क्या है? तो ये नहीं पूछ रहा है कि कौन सा शब्द विशेषण है, विशेषण का प्रकार आपसे पूछ रहा है। तो अगर आप मात्रा तोल रहे हैं या उसको नापने की कोशिश कर रहे हैं तो वो परिमाणवाचक में आएगा। अगर आप गिन कर पता लगा ले रहे हैं कि चीजें कितनी है तो वो संख्यावाचक में आएगा। अगर आप सर्वनाम का इस्तेमाल कर रहे हैं तो वो सार्वनामिक में आएगा। लेकिन बाकी जितने गुण दोष अवगुण वगैरह हैं, जितनी भी इस तरह की चीजें हैं, वो सब गुणवाचक में आती हैं। और इसीलिए गुणवाचक विशेषण का विस्तार बहुत ज्यादा है। और ये कुटिल हृदय जो शब्द है, कुटिल शब्द क्या है? ये गुण को दर्शा रहा है ना, तो गुणवाचक विशेषण हो जाएगा। इसके बाद 46 को देखिए, अनन्य के लिए उपयुक्त होने वाला विशेष्य क्या हो सकता है? तो ये सभी इस्तेमाल हो सकते हैं। अब यहाँ ऐसा नहीं है कि जो अनन्य शब्द है उसी से विशेष्य बनाने लगेंगे। कभी-कभी क्या होता है, जैसे भगवान के प्रति अनन्य प्रेम है, अनन्य भक्ति है, अनन्य साधक हैं, ऐसे मतलब उनके जैसा कोई अन्य है ही नहीं है, इस प्रकार के वो साधक हैं। तो यहाँ साधक की विशेषता अनन्य शब्द बता रहा है ना, तो इसलिए यहाँ पर सामयिक तौर पे उस शब्द के साथ अनन्य विशेषण हो जाएगा। फिलहाल ऐसे स्वतंत्र रूप से देखेंगे तो स्थितियां कुछ और होंगी, लेकिन शब्द जब वाक्य के साथ जुड़ते हैं तो वहां अर्थ में परिवर्तन आता है। अब यहाँ देखें, भक्ति, भक्त और प्रेम, ये तीनों ही विशेष्य हो सकते हैं। अनन्य भक्ति, अनन्य भक्त, अनन्य प्रेम, ये सब हो सकता है। इसके बाद आगे चलते हैं, प्रगाढ़ यानी बहुत गाढ़ा, घनिष्ठ। अब इसके ये एक विशेषण है पहली चीज, ठीक है, ये स्वतंत्र रूप से भी विशेषण है और वाक्य में इस्तेमाल हो तो भी विशेषण है। अब आपको इसके लिए विशेष ढूंढना है, तो क्या क्या विशेष हो सकता है भाई? प्रगाढ़ प्रेम हो सकता है, हाँ हो सकता है बेशक, प्रगाढ़ प्रेम है, प्रगाढ़ श्रद्धा है, प्रगाढ़ भक्ति है, ये सब हो सकता है। लेकिन क्या कोई ऐसे लिखता है प्रगाढ़ शरीर है? स्थूल शरीर लोग लिखते हैं लेकिन प्रगाढ़ शरीर नहीं लिखते हैं, तो वो नहीं हो सकता। अट्टालिका, प्रगाढ़ अट्टालिका कोई मतलब ही नहीं निकलेगा, और प्रगाढ़ बंधु का कोई मतलब ही नहीं है। तो यहाँ ऊपर वाला एकमात्र जो प्रेम वाला है वही सही है। इसके बाद 48 को देखते हैं, हृदय विदारक यानी जो हृदय को विदीर्ण कर दे, यानी तोड़ कर रख दे, नोच कर रख दे, ऐसा। तो ये एक विशेषण है पहली चीज, और ये स्वतंत्र रूप से भी विशेषण है, वाक्य में प्रयोग होगा तो भी विशेषण है, दोनों अवस्थाओं में ध्यान दीजिएगा। तो हृदय विदारक जो शब्द है इसके लिए विशेष क्या हो सकता है, क्या इस्तेमाल कर सकते हैं? समाचार इस्तेमाल कर सकते हैं, दृश्य इस्तेमाल कर सकते हैं, दोनों कर सकते हैं या कुछ नहीं करेंगे? तो दोनों इस्तेमाल कर सकते हैं। हृदय विदारक समाचार सुनकर उसने कलेजा थाम लिया।
ये एक वाक्य में प्रयोग हो गया। वाक्य में प्रयोग कर लिया कीजिए, इससे आपको अर्थ समझ में आ जाएगा, ठीक है। और वाक्य में प्रयोग करना इतना मुश्किल काम तो है नहीं, आप आराम से कर सकते हैं। फिलहाल दृश्य, हृदय विदारक दृश्य देखकर वह उसकी हृदय गति थम सी गई, ऐसा। तो ये दोनों ही हो सकता है, इसमें दोनों ही विशेष्य हो सकते हैं। सिर्फ यहीं पर, सिर्फ यहीं पर, ऐसा नहीं कि समाचार जो है वो हर जगह विशेष्य होगा या हर जगह काम ही कर जाएगा। जैसा शब्द रहेगा उसके हिसाब से निर्णय लेंगे, लेकिन इसमें जो सी वाला आंसर है वो होगा। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 49 को देखिए। विशेषण आपसे पूछ रहा है, तो वसन शब्द है, वसन मतलब होता है वस्त्र, क्रंदन है, क्रंदन का मतलब होता है चीख पुकार, मतलब दुख हो, दुखी होकर चिल्लाना, और कमल है, इसके अलावा आप देखें कि करुण है, इसमें पूछ क्या रहा है, विशेषण। तो इसमें आप देखिए कि व, जो वसन शब्द है, क्रंदन है और कमल है, ये तीनों क्या है, संज्ञाएं हैं, यानी विशेष्य होंगे स्वतंत्र अवस्था में। और विशेषण एकमात्र कौन सा है, करुण, जो कि करुणा से बना हुआ है, करुणा इसका विशेष्य है और उससे बना है शब्द जो है ये करुण, ये विशेषण हो जाएगा, तो इसका डी वाला आंसर परफेक्ट होगा, करुण। इसके बाद देखिए पचासवें नंबर के क्वेश्चन को, विशेष्य आपसे पूछ रहा है, तो उर्वर दिया है, निर्मम दिया है, दुर्गम दिया है और मनोरथ दिया हुआ है। इसमें विशेष्य कौन सा है, तो उर्वर, ये उर्वरा से बना हुआ है, ठीक है। निर्मम, ये निर्ममता से बना हुआ विशेष्य है, माफ कीजिएगा विशेषण है। निर्मम जो शब्द है ये क्या है, विशेषण है, और वैसे ही यानी ममता से रहित। उर्वर जो शब्द है ये उर्वरा से बना हुआ है, ये भी विशेषण है। और दुर्गम, ठीक है, ये भी जो शब्द है ये विशेषण में ही इस्तेमाल होता है, लेकिन मनोरथ जो शब्द है ना ये विशेष्य है, ये संज्ञा है और विशेष्य है। तो यहाँ नीचे जो डी वाला ऑप्शन है वही हमारा उत्तर हो जाएगा। इसके बाद अगले वाले को देखते हैं। 51 में विषम को आपको पहचानना है, तो कीचड़ दिया है, पंख दिया है, करदम दिया है और साथ में धर्म दिया है। तो बाकी जित जो तीन आपको दिखाई दे रहे हैं उनका एक मतलब है, जैसे कीचड़, पंख और करदम, सबका एक ही मतलब होता है, अर्थात कचरा। लेकिन इसमें जो आप नीचे देख रहे हैं इसका डी वाला ऑप्शन धर्म, वो अलग है इससे, तो ये देखकर ही मालूम हो रहा है। इसके बाद विषम को पहचानिए। अब यहाँ देखिए, हमसाया दिया है, पताका दिया है, पड़ोसी दिया है और प्रतिवेशी दिया है। प्रतिवेशी, प्रतिवासी, प्रतिवेष्ठी, ये सब पड़ोसी को कहा जाता है, साथ में हमसाया भी कहा जाता है। हालांकि पड़ोसी हमेशा हमसाया हो या दुश्मन बन जाए ये तो परिस्थिति डिसाइड करती है। खैर ये इस्तेमाल होता है, लेकिन इसमें सर्वथा अलग कौन सा है, पताका। पताका किसको कहा जाता है, ध्वज को कहा जाता है, यानी फ्लैग को कहा जाता है, तो ये इससे अलग है। इसके बाद अगले वाले को देखें, विषम को इसमें भी पहचानना है, तो अश्म दिया है, उत्पर्ल दिया हुआ है, ग्रावा दिया है और प्राज्ञ दिया है। यहाँ उत्पल होना चाहिए था, उत्पर्ल नहीं होना चाहिए था। फिलहाल अश्म का मतलब क्या होता है, अश्मक, ये असल में पत्थर को कहा जाता है, पत्थर के टुकड़े को कहा जाता है। और उत्पल भी चट्टान को कहा जाता है, ग्रावा भी कहा जाता है। लेकिन प्राज्ञ जो शब्द है ये प्रज्ञा से युक्त मनुष्य को यानी विद्वान व्यक्ति को कहा जाता है, तो ये इसमें से अलग है, यानी इसका जो करेक्ट आंसर है वो डी वाला हो जाएगा, जो कि इनमें भिन्न है। इसके बाद फिफ्टी, यहाँ देखिए फिफ्टी फोर, इसमें विषम को पहचानना है आपको, तो परिंदा दिया है, बटोही दिया है, डिम्बज दिया है और पतंग दिया है। तो परिंदा यानी जिसके पास पर हो, डिम्बज यानी जो डिम्ब यानी अंडे को उत्पन्न करे, अंडे से लोग जन्म ले यानी अंडज तो पक्षी ही होगा। और इसके अलावा पतंग का भी वही तात्पर्य है, लेकिन इसमें जो बटोही शब्द है इसका मतलब पीछे हमने देखा था यानी यात्री, पथिक, तो ये इससे अलग। इसके बाद 55 को देखते हैं। विषम शब्द का इसमें चयन करना है आपको, तो अत्यंत दिया है, विपुल दिया है, भरपूर दिया है और कोपल दिया है। आप बताइए। तो देखिए इसमें अत्यंत, विपुल और भरपूर इन तीनों का मतलब एक ही होता है, ढेर सारा, ये तात्पर्य। अत्यंत यानी जिसका कि कोई अति अंत वगैरह ना हो, मतलब वो एकदम बेहिसाब हो, तो वो भी विपुल का समानार्थी है। लेकिन कोपल जो शब्द है इसका मतलब होता है नई नवेली पत्ती, तो ये इससे अलग है। तो डी वाला ऑप्शन हमारा उत्तर हो जाएगा। नेक्स्ट प्रश्न संख्या छप्पन, आराध्य, जो कि आराधना किया जाए, मतलब जिस जो आराधना के योग्य हो उसको कहा जाता है आराध्य। तो इसका विलोम क्या होगा? दुराराध्य हो जाएगा, मतलब जिसकी की आराधना करना मुश्किल हो। यहाँ आप देख रहे हैं। और इसके अलावा अनाराध्य भी हो सकता है, अन उपसर्ग लगाकर भी आप शब्द यहाँ बना सकते हैं। उपसर्ग का इस्तेमाल करना है और उसको आप ध्यान दीजिएगा। तो फिलहाल इसमें जो उपलब्ध विकल्प है उसके हिसाब से बी वाला। दुसाध्य नहीं होगा। दुसाध्य का मतलब क्या होता है? जिसे साधना, जिसे साधना कठिन हो। दु उपसर्ग जिसके साथ लगता है, ध्यान दीजिएगा, दु उपसर्ग जिसके साथ लगता है वो शब्द कठिन हो जाता है, उसमें कठिनाई, बाधाएं पैदा हो जाती है। ये असंभव नहीं होता है। अब जैसे दुसाध्य है तो इसका मतलब ये नहीं है कि उसे साधना असंभव है, वो तो असाध्य हो जाएगा। अ लगा देंगे तो वो असंभव हो जाएगा। लेकिन अगर आप दु लगाते हैं तो वो मुश्किल होगा। दुर्गम, दुर्गम का मतलब क्या? जहां जाना कठिन हो, और अगम यानी जहां जाया ही ना जा सके। तो ये उपसर्गों का खेल है, ध्यान दीजिएगा। फिलहाल इसका बी वाला आंसर है। इसके बाद आगे चलते हैं। प्रश्न संख्या सत्तावन में आपसे कहा जा रहा है कि आनंद का विलोम है, क्या है बताइए? तो परानंद है, परमानंद है, निरानंद है या फिर सानंद है, इसमें से कौन सा होगा? तो आनंद का विलोम इसमें से कौन सा हो जाएगा? निरानंद हो जाएगा। बाकी जो है वो तो आनंद के ही समानार्थी या उसके कुछ और बढ़े चढ़े रूप हैं, जैसे कि परानंद है यानी दूसरे का आनंद, परमानंद है यानी अत्यंत आनंद, और सानंद है मतलब आनंद सहित। तो ये सब आसपास के हैं ना। और विलोम कौन सा है? निरानंद, यानी जो आनंद से रहित हो, निर उपसर्ग का इसमें इस्तेमाल हुआ है। इसके बाद आगे बढ़ते हैं, प्रश्न संख्या नेक्स्ट यानी अट्ठावन, उत्सुक का विलोम। अनुत्सुक, निरुत्सुक दोनों हो सकते हैं वैसे। निरुत्सुक यानी जिसके अंदर उत्सुकता ना हो, और अनुत्सुक का भी वही तात्पर्य है जो कि उत्सुक ना हो, तो दोनों ही इसमें होंगे। हालांकि सिर्फ पहले वाले को माना गया है, लेकिन हम दोनों ही जानेंगे। अनुत्पादक का मतलब है जो उत्पादन ना कर सके, तो ये अप्रयुक्त मतलब जो प्रयुक्त ना हो सके यानी जिसका कि प्रयोग ना हो सके, तो वो सब तो अलग है, लेकिन इसमें ए और बी जो है दोनों ही उत्सुक के विलोम होंगे। इसके बाद अगले वाले को देखते हैं, उद्भव शब्द है ना, इसका विलोम आपको बताना है। तो अवसान हो जाएगा। उद्भव का मतलब क्या होता है? उत्पन्न होना, उदय होना, उठना, और अवसान मतलब गिरावट या समापन। तो ये चीज है दिवसावसान यानी दिवस का अवसान हो रहा है यानी समापन हो रहा है, तो ये चीज। और उत्थान का मतलब उठना होता है, उत्तिष्ठ का मतलब भी उठना ही होता है यानी उठो, तो ये सब उद्भव के समानार्थी है। प्रभाव का मतलब आप समझ ही रहे हैं। इसके बाद देखिए लास्ट क्वेश्चन, कुमारी का विलोम है। तो कुमारी मतलब क्या?
जो कौमार्य को प्राप्त हो, यानी उसका कौमार्य भंग नहीं हुआ हो, अर्थात अविवाहित हो। तो इसका उल्टा क्या हो जाएगा? विवाहिता, ठीक। तो यहाँ जो इसका करेक्ट आंसर है उसे आप चुनेंगे। अध्यूढ़ा और वीर प्रसु, वीर प्रसु का मतलब क्या होता है? जो वीरों को पैदा करने वाली महिला हो, यानी उसके पुत्र या पुत्रियां जो है वो वीर हो, ठीक, तो उसे वीर प्रसु कहेंगे। और इसके अलावा देखिए कोई नहीं का विकल्प इसमें होगा नहीं। तो यहां तक हमने देखा।